नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि gmail से photo kaise bhejte हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल वाला आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे नए वीडियो डालो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो gmail से photo send करने के लिए सबसे पहले gmail apps को ओपन कीजिएगा। Gmail apps open हो जाने के बाद यदि आप gmail apps में साइन इन नहीं है तो अपना gmail ID और पासवर्ड डाल के साइन इन कर लीजिए सबसे पहले gmail में। और उसके बाद gmail से photo भेजने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा इस प्लस वाले आइकॉन पे, तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पे। प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे फ्रॉम में आपका email आईडी होता है और उसके बाद टू में उस इंसान का email आईडी लिखना होता है जिसे आप फोटो सेंड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे उस इंसान का email आईडी टाइप कीजिए, मैं उस इंसान का यहाँ पे email आईडी टाइप करता हूँ। टू में उस इंसान का gmail आईडी टाइप कर देने के बाद यहाँ पे सब्जेक्ट में उस फोटो के बारे में लिखिएगा जिस फोटो को आप सेंड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम सब्जेक्ट में कुछ लिख लेते हैं। और उसके बाद आता है कंपोज email. तो कंपोज email में अपने फ़ोटो के बारे में जो भी डिटेल लिखना चाहते हैं तो वो यहाँ पे लिखिएगा। यहाँ पे हम कुछ टाइप करते हैं। तो यहाँ पे हम कंपोज email में लिख दिए हैं हाई चेक this email. अब फोटो को ऐड करने के लिए gmail में यहाँ पे क्लिक कीजिएगा इस आइकॉन पे। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद आपको क्लिक करना होगा अटैच फाइल। तो यहाँ से आपका वो फोटो नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा इस थ्री लाइन पे और यहाँ से अपने गैलरी को ओपन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम गैलरी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से हमारे गैलरी ओपन हो जाती है और यहाँ से अपने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिलहाल मैं इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फ़ोटो को सेलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे स्टिक मार्क पे क्लिक कीजिएगा। तो ये फ़ोटो मेल में अटैच हो गया है। अब इसे सेंड करने के लिए आपको यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करना होगा। तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पे इस एरो पे। अब ये हमारी मेल यहाँ से सेंड हो जाती है। तो इसे चेक करने के लिए आपको इस थ्री लाइन पे जाना होगा। थ्री लाइन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा सेंड पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये फ़ोटो सेंड हो चुका है। तो इस तरह से आप बड़े आसानी से किसी भी व्यक्ति को email से फ़ोटो सेंड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आपके काम की होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में। और ऐसे ही वीडियो मैं अपने चैनल पर लेके आते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।